वेलकम टू आडिस लीगल अज जसीं बार कॉंसिल ओफ इंडिया दा दो ह्यार उन्नी दे विच जो एक्जाम हुया सगा उदा कोर्शन पेपर डिस्कुस करांगे विद एक्स्प्लानेशन ते सब तो पहले आज़ी फिर्स्ट कोर्शन देख देया हैं जिदे विच की कुछ स स्टेटमेंट्स देतियां गई आया को ओधे विच जो केड़ा क्रेक्ट मैथ्थड या पुछ रहे हैं फर्स्ट है का एन इंडिया कंसिट्रेशन मस्ट फॉलो फॉलो फॉम प्रॉमसी ओनली कि जड़ी कंसिट्रेशन हा वो सिर्फ प्रॉमसी बल्ल होनी चाहिए दी या त दी दे वेचि कह रहे है इन इंडिया कंसिट्रेशन मस्ट फॉलो फॉलो फॉमसी ओर एनी अधर पर्सन तो एदा जड़ा क्रेक्ट आंसर है ओ है डी ए कोडिंग दू जो इंडियान एविडेंस एक्टा ओदा सेक्शन दो आ ते सब ए सेक्शन ओदा डी या जदे वेच डे वेच ऑँ जो दिद्धी जावेगी ए सो सेकंड क्वेस्टन कि या असरस्शन है कि जड़े क्लोलेटरल टांजक्षान टो वेजरिंग आर वैलिड जड़िया क्लोलेटरल स्कॉर्टी जड़े वेजरिंग जड़े कॉंट्रेक्ट या वेलिजरे जड़े गॉन दिया है ते रीजन या एदा दिता है अउनली वेजरिंग एग्रिमेंट आड़ डिकलेड बॉयर्ड अंडर सेक्शन थर्टीन ओफ दी इंडियन कॉंट्रेक्ट अग्ट वोदे विच दस रहा कि जो अपने सिर्फ जटे वेजरिंग कॉंट्रेक्ट या वोईड है सेक्शन थर्टी दे अंडर इसले ही एदा जो अपना आंसर है एप्रोप्रेट जे देख्या जावे ताँ जटिया एक किसे भी तरह दियां ट्रांजेक्शन नो नो वोईड कारदा सिर्फ ते सिर्फ वेजरिंग कॉंट्रेक्ट नो वोईड कारदा है इस देले जड़े अपना एदा आंसर है और डी होवेगा कि जेडिया एद उन्ने स्टेटमेंट है सही अपने आप दे बेच्चन ते थर्ड क्वेच्चन है होल्डर या ओ केड़ी केड़ी चीज अनिक्लिवड कारदा है फरस्ट है गापई, पई कही अधा है पई हुझता है जो अपकिसे नो चेक्चट ड्रॉ कारदे है ते जड़े ना ते ड्रॉड किता जान दा है उन्नो पेई कैन देया शोग्रेडिन थे चेक क्या है ते उन्ही किसे किसम धा डाकुमेंट गिसरी नामस तो ऊस इंसान नूँ बैर प्यालोग गडिसान तो दीन दोस्ट किसे डाकुमेंट ते बातेؤ ते लास्ट जेड़ी साथ यह option है all the above जिस तरह का आप पहले 10 term discuss किती है जो जेड़ा holder है तिन्ना ने include करदा ते यह answer होगा जो ओ होगा डी ते फोर्थ है जो कि जेड़े विच किन देक under the dissolution of Muslim marriage act 1939 a Muslim wife can seek dissolution of marriage if the husband fails to perform marital obligations so एदा जेड़ा correct answer है ओ है बी ते जो अपने Muslim act दे अंडर जो अत्ता डिया जे तुसी तैन साल दे अपनियां marriage तैन साल बेच अपनियां marriage obligation नूँ नहीं निवाँ देता ता डीजडी marriage आ ओनू जड़ा आते dissolve किता जा सकता है ते पांजमा question है the concept of curative petition was introduced by the Supreme Court of India in the case of तो एदा जो ए आंसर है ओ ही सही है रूपा शोक हूरा वरसद शोक हूरा AI202 एस case दे विच जो curative petition है यह सी जो introduce किता गया सका ते होन अपने देख दे यहां 6th question 6th question हा जो की right to free legal aid was recognized as a fundamental right under act 21 of Indian constitution in the case of तेकन दे article 21 दे अंदर केड़ा case दे विच डिसाइड कीता है जो free legal aid है ओहो साड़े fundamental right दे विच आँ दी है एस case नो जो bar council देवारा delete कार देता गया सका इस question हूँ ते कारन है सका क्योंकि हुसेना खातून बर्सस state of भिहार ते MH होस कोर्ट बर्सस state of महाराष्टा इना दोना cases दे विच्चे ही सप्रीम कूर दे दवारा किया गया सका जेड़ी free legal aid है ओह आम जो की person है ओह अफोर्ड नहीं कर सागदा legal proceeding दे खार्चा ते ओदा आर्टिकल 21 दे अंदर अधिकार है का उन्हों free legal aid प्रवाइड करवाई जावें ते सात्मा question देख दे यां इन्दी case of महांमद अलहाष्द खान वर्सस महांमद इसमाइल खान is related to जड़ा है एक case है ओह है का acknowledgement of paternity नू लेके muslim जो law या उस चीदे विचे रिलेटेड है बेसिकली जो केस है ओडॉप्शन नू लेके भी point दे डील करदा है कि अडॉप्शन दा कोई भी concept है ओ muslim दे विचे नहीं है ते एदे विचे acknowledgement of paternity जो doctrine ही न उस चीज़नों discuss कीता गया सेगा जो अठमा question है कि 2017 दे केड़े case दे विचे triple तला क्या ओनू unconstitutional declare कर देता गया से जिस तरह कि समसार्या नू पता है शैरावान नो versus union of india दे विच एस नू जो unconstitutional declare कर देता गया सेगा इस दा आंसर है ए ते 9 है जो mens profit और property दा की mean न उन्दा है इस दे लिचे नू जो mens profit और दी सनू प्रवाशा देखनी पबेगी cpc दे विच जो cpc या 12 section 2 ते subsection 12 mens profit दी definition दन्दा है ते इस दी definition की है those profits which the person in wrongful possession of such property actually receive और might have receive there from together with interest on such profits इस दा जड़ा सही आंसर है ओ ए ही है जिस तरह की पूरी दी पूरीत थे जो definition आ ओ ही ए दे विच कोड किती गई है जो बी है दी profit due to improvement made by person wrongful possession दी के अंदा है का mean profit हो हुगा जे उन्हें improvement किती है wrongful possession दे विचे जेड़े ओथो उन्हों कोई improvement तो उन्हों कोई चीज अपने मेंस profit बीड करदा पया तो वो ए दे विच मेंस दे विच आएगा जो की बिलकुल गालता जरूरी नहीं आगा को improvement तो कहीं करें उस तो लावब भी जे वो कोई profit gain करता पया तो मेंस profit दे विचे आवेगा तो यह दा answer है जो यह है दसमा question देख देख देया विच इस दी falling is not a legal representative जेड़ा एक question भी या delete कर देता गया सका क्योंकि यह अपने आपदे विचे question काफी a confuse गादा सका जो executor रहते administrators आ यह भी जो लीगल representative हो सागदेया जो हिंदू को पार्सनर आ यह भी यह legal जो अपने representative हो सागदेया ते जो c ते d options की creditor creditor जेता ओ थर्ड पर्सन है फिर ओ किस तरह legal representative हो सागदा है ते d है जो inter midler यह हुंदे पर्सन जेड़ी की जिना दा matter देना कोई लेना देना नहीं हुंदा वो अपने आप ही उस matter दे विच आ जान देया ते ओ उस matter दे विच यह कोई काम कर दे पहया ते ओ सिर्फ ते सिर्फ उस देली पैसें देली काम कर दे पहया तो इस तरह दे पर्सन भी जो legal representative नहीं हो सागते तो इना ने दे विच यही पुच्छा सेगा कि इना दे विच जो केड़ा legal representative नहीं हैगा सी ते डी दूनों नहीं है गे इसलिए जो question ना बार कॉंसिल दे दुवारा नों delete कार दता गया सी public interest litigation is a relaxation of which of the following requirement ए हैगा jurisdiction बी हैगा local stand आई देखो jurisdiction था public interest litigation दे विच नहीं हो सागता क्योंकि जो public interest litigation है वो सिर्फ ते सिरफ हपा high court जो supreme court दे विच दाखल कर सागते क्योंकि इत्ते फिर jurisdiction दी वार आजांदी आप लोर कोड़ च नहीं कर सागते इसलिए जो public interest litigation है उत्ते jurisdiction च कोई relaxation नहीं है गी ते इस दा जो answer है बी local stand आई local stand आई हुंदा है कि the right or capacity to bring an action or to appear in court मतलब कि अपा कोई भी public matter है किसे दा चाहे matter है अपा उस matter दे उत्ते court दे वेच च अपियर हो सागते हैं इसलिए जो इस दा answer है बी क्योंकि जरूरी नहीं हैगा कि जेदेना तक का हो रहा ओही इंसान पेर हुए आप भी कोई भी आम आदमी इस दे लिए पेर हो सागता है इसलिए इस दा answer है बी local stand आई ते जो next question है which of the following is not a case of public interest litigation ते इस दे बीच पिल ला case है केशवानन्दा वारती वर्सर स्टेट आफ केरला तो इस दा जो answer है ओह यह है क्योंकि जो केशवानन्दा पारती case है यह कोई public interest litigation नहीं सगी यह जो केला विच माठ दे पुजारी सेगे ओदे दुबारा ही अपनी property नू लेके case कीता गया सगा so इस दा answer है जो right ओह यह है इस दे लिए आप elimination method जूज करांगे ते बाग की दे सानू देखन दी लोड नी है की ते उस दो बाद देख दें आपा question 13 which of the falling can be done by senior advocate in accordance with the rules of bar council of india so इस नू देखन दे लेई सानू जो section 30 advocate एक दा ओ देखना पवेगा so एदे विच जो अपना statement पढ़ लेनने है की जो advocate हो की की नहीं कर सकदा senior advocate में concession on behalf of client on instruction from junior advocate b हैगा accept instruction to draft a pleading c हैगा accept brief directly from a client d हैगा none of the verb so एदे बिच अपना eliminate कर दने या जिड़े law केंदा प्याया section 30 केंदा प्याया की जिड़ा senior अपना advocate नो कोई भी instruct नहीं कर सकदा कोई भी pleading draft कांदे लेई ते उस तो बाद जिड़ा का एड ड्रेक्ली जो ब्रीफ है क्लाइंट तों जिड़ा senior advocate और नहीं लवेगा इसलिए जिड़े नहीं एल्मिनेट हो जन्दिया थे थर्ड भी है जिड़े नन ओफ दिवाब एव एल्मिनेट हो जन्दिया ते एदा जो सही answer हैगा make concession of half of client on instruction from junior एदा answer ए होगा क्योंकि जो भी कम करेगा senior advocate अपने junior दी instruction दे उत्ते गरेगा हुण पर देख दे चौदम विच बन ओफ दी फॉलिंग इस टू वाट लेटन मैक्सियों उभी जस एवी रेमडियम उभी जस एवी रेमडियम दा जिस तरह का आर्थ ही है वेर देर इस राइट देर इस रेमडी सो इस दा जो answer है ओ फरस्ट ही है ए नेक्स्ट जो लेटन ए वर्ड हैगा इंजरेस इने डेमनम लिटरली मीन से दा किया जो की इस दा लिटरली मीन हैगा इन फ्रेंजमेंट ओफ लीगर राइट बदाउट डेमज़ जो जड़ एदा आंसर है ओव एई है इस दा भी सोडाते हैगा या दी प्रवीजन रेलेटिंग टू क्लेम ट्रिव्यूनल इस गिवन अंडर इस दा आंसर है ए रूल ऑफ एक्टी मीन्स दा की मतलब हुंदा है असी एक करकी देख देख देयाँ एक्वेल्टी भी फोर दी लौ कुनून दे सामने समानता सुप्रीमेसी ओफ दी लौ जो लौया सुप्रीम होगा प्री डॉमिनेंस ओफ लीगल स्पेट जो कि अपना डॉमिनेंस रवेगी ए लीगल स्पेट दी जो ए जड़िया रूल ऑफ लौ देवेचे सारी यह पॉर्पस और यह परपस ही था का किसे लीगल अथार्टी नो चेंज काना का यह प्रपस यह तो डे कोई अचन्य पॉर्टी पॉर्ट आफ पॉब्लिक पॉस्ट क्वेस्ट नाइटी है जो किन्दे रिट आफ सर्चरी कैने भी इशुट अगेंस्ट है जिस एदा जो आंसर है वो एही होवेगा जुडीशल एंड क्वासी जुडीशल वोडी जिस तरह के साहनु पता है जो सर्चरी रिट ओ सिर्फ जुडीशल ए इनादे अगेंस्ट इशु किती जा सकती है जो क्वेस्ट भी है स्प्रीम कोफ इंडिया हैल्ट देट इट इस पर्मानेट ऑबलिगेशन ऑफ एवरी मेंबर ऑफ मेडिकल प्रफेशन इदर गवर्मेंट और प्राइबेट तू गिब मेडिकल एड तू एवरी इंजिड प एग क्या गया सगा केस्दे विच कॉमन कोट्र वर्सज ऑफ इंडिया इस सदर दे बी हैaina दिगा पीडल जूट ऑफ इंडिया देगा पर्मानांद कतार्विर जू सुन ऑफ इंडिया जो इद रइट करिबा तू फॉस तू बादे внимание है एडि한다 क्वेंड इन्यवर्य एड् more effectively and investigate crimes and corruption at high places in public life in the cases of जो इस question नो ए वार कॉंसिल दे दवारा डिलीट कर दता गया सेगा उस ता कारण सेगा जो एदे विच टाइपिंग अशने कर दता गया इसके जो एक केस देविच डिडिशाइड कीता गया सेगा बनीत नरेयन बट इस ओप्षिनसट नरायन मेंचन न कर दता गया इन्द जिसका है क्वारा के इंडिपेंडेंट अग्जैंसी ता रहा है ओो जो मोर एफिशेंटली अपना वर्क कर साग दिया जो क्वेस्चन ट्वांटी टू है उनना दे बिच्च केंदे कर वन ओफ ली फॉलिंग स्टेटमेंट इस नौ टो विच वन इस देट इनना दे बिच्च केडी स्टेटमेंट आ है ओ सही नहीं है अग कनफेशन बाए वन को अधर को अक्यूस्ट बुड़ भी प्रूवड केंदे जो कनफेशन है एक क्यूस्ट ने कर दता ते बट जड़ा सी दूसरा क्यूस्ट दानू सिद्धा ही असी इंप्लीकेटिंग नहीं कर दमांगे वोस चीज़नों दूसरे ले ले लिए अक्यूस्ट देली सानूं वोस चीज़नों प्रूवगान ना पबेगा जो फर्स स्टेटमेंट है एवी सही है बीक के अंदर प्या अक्नफेशन टूआ पुलीस आफसर कैन नौट भी प्रूवड एवी बिलकुल सही है जो ट्वांटी फाइव है या एविडेंस एक्ट दा ओ एही के अंदर कोई भी पु पुलीस आफसर टू एनी परसन दी प्रेज़नों मेजस्टेट कैन भी प्रूवड एदे विच जो सी दे विच डॉट लग दा प्या थोड़ा देखो जो सी या ओ भी नहीं हो सागता है गा जो कस्टे अपना सेक्शन टुवांटी सिक सा एविडेंस एक्ट दा पामें ता पुलिस दे प्रवाब दे अंदर या कस्टडी दे विच इसलिए इस तरह दा कनफेशन भी जिते पुलिस मेजूद होगी कस्टडी दे विच पामें उत्ते मैजस्टेट आ उ मन्या नहीं जावेगा ते डी हैगा या इफ दी कनफेशन ओफ परसन्स लीड्स तू रिकवरी इसलिए जिस दे लिए कि सेक्शन 27 क्लीर ही कहनदा है कि अपां इन्वेस्टिगेशन दे लिजे कोई इंफोमेशन दित्ती जान दिया कि उस दे दवारा उन्हों वोदे खलाफ अजी यूज कार साकते हैं इसलिए जो गल्द स्टेटमेंट है वो C है इस दा जो आंसर है वो है C जो तेई नेक्स्ट क्वेशन है 23 ते दी कश्मीरा सिंग बरस स्टेट ओं एमपी इस लीडिंग केस ओन जेड़ा एवड़ा लीडिंग केस है वो हैगा या कनफेशन ओफ को एक्यूजड जो किश्मीरा सिंग बरस सेगा एक कनफेशन ओफ को एक्यूजड नू लेके सेगा सो इस दा राइट अंसर है जो D 24 ते ट्वंटी फोर्थ जो के क्वेशन है विच ओफ फॉलिंग फेक्ट इस नॉट रेलिमेंट इन सिवल एंड क्रिमिनल केसे अंडर सेक्शन एट ओफ इंडियन एविडेंस एक्ट ए हैगा मोटेव बी हैगा अटेंप्ट सी हैगा कंड़क्ट डी हैगा प्रिप्रेशन सो एदे विच जो रॉंग आंसर है ओँ हैगा अटेंप्ट क्योंकि सेक्शन एट है और मोटेव इडिफाइन का दा कंड़क्ट भी थे प्रिप्रेशन भी बट जड़ा अटेंप्ट वर्ड है और सेक्शन एट दे विच नहीं यूज गिता गया ते जो क्वेशन 25 है बटन स्टेंड फूर जो बटन है और स्टेंड फूर इस दा अंसर है जो बी है बेट